नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, हाल ही में भारत के द्वारा एक anti-dumping probe को जारी किया गया है against the three countries of China, Thailand and Vietnam. तो सबसे पहले तो बात करूंगा आपके साथ कि anti-dumping क्या होती है, anti-dumping ड्यूटी क्या होती है, एंड उसके बाद बात करी जाएगी कि इन्हीं तीन कंट्रीज के खिलाफ इस पर्टिकुलर जांच को शुरू क्यों किया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। Before I begin I would like to tell you कि एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट होने वाली है कल शाम को छह बजे, आपको जुड़ना है मेरे साथ। इस क्लास का लिंक मैंने नीचे पिंड कमेंट में प्रोवाइड करवा दिया है, तो जो बच्चे इक्कीस, बाईस और तेईस की तैयारी कर रहे हैं वो डेफिनेटली इस क्लास में हाजिर हों और अपने डाउट्स मुझसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। Right, so as you can see, Financial Express का ये आर्टिकल है, आज से तीन दिन पहले ये रिलीज हुआ था article, India launches a probe against China, Thailand and Vietnam. ये पूरा का पूरा जो मुद्दा है ये बेसिकली डील करता है regarding the import of solar cells from the above three countries. As you can see, ये वाली जो प्रोब है ये शुरू करी गई है हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के द्वारा against these three countries, and main मुद्दा solar cells का ही था। असल में प्रोब शुरू करने के पहले एक एप्लीकेशन सबमिट करी गई थी by the Indian solar manufacturer association, जिसको कि हम लोग I S M A के नाम से जानते हैं। इसके द्वारा ये एप्लीकेशन सबमिट करी गई थी, जिसके चलते इस पूरी की पूरी जांच को शुरू करवाया गया है। शुरू करने से पहले I S M A के बारे में थोड़ी बात आपको बता दूं। I S M A basically एक रजिस्टर्ड एसोसिएशन ऑफ कंपनीज है और ये वो सारी कंपनीज हैं भारत में जो कि solar cells की, सोलर मॉड्यूल्स की या सोलर ग्लासेस की मैन्युफैक्चरिंग करती हैं फॉर द मॉड्यूल्स, और ये उन सभी कंपनीज के द्वारा बनाया गया एक संगठन, एक संघ है। ये वाला जो संघ है इसको ministry of new and renewable energy के द्वारा सर्टिफाई भी करवाया गया है। तो क्योंकि जो एप्लीकेशन थी इनके द्वारा सबमिट करी गई थी, इसीलिए मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने इसको काफी सीरियसली लिया और फाइनली एक प्रोब को जारी कर दिया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि anti-dumping ड्यूटी क्या होती है। देखिए, वैसे तो इसकी कई सारी टेक्निकल डेफिनेशंस हैं, लेकिन अगर इसको आसान भाषा में समझें तो इसको बड़े सिंपल हम एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं बात कर रहा हूं china की और मैं बात कर रहा हूं इंडिया की। इंडिया में मान लीजिए solar cell का एक जो कॉस्ट है वो अप्रोक्सीमेटली सौ रुपए के आसपास है, उदाहरण के तौर पर बात कर रहा हूं। और मान लीजिए china ये वाला जो सौ रुपए का solar cell भारत में मिल रहा था, जो कि भारत के ही उद्योगों के द्वारा बनाया गया था, china उसको भारत में भेज रहा है अपने कंट्री से, लेकिन उसको बेच रहा है वो अस्सी या फिर पचासी रुपीस में। तो बेसिकली पंद्रह से बीस परसेंट के डिस्काउंट पे china बेच रहा है। तो ये लाजमी है कि कई सारे भारत के जो बायर्स होंगे वो इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को खरीद लेंगे और इंडियन प्रोडक्ट को खरीदने से इनकार कर देंगे। लेकिन इस पूरी की पूरी चीज को, जिसमें कि china ने इस पूरे के पूरे सामान को सस्ते दाम में भारत में बेचा है, इसको कहा जाता है dumping. So dumping happens when a country exports an item at a price lower than the price of that product in the domestic market. और डंपिंग से सबसे बड़ा नुकसान किसका होता है? ऑब्वियसली ये बिल्कुल सही बात है कि सबसे बड़ा नुकसान होता है डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज का, क्योंकि इनको यहां पे काफी नुकसान झेलना पड़ता है।
और इसी चीज को खत्म करने के लिए, इसी चीज को प्रिवेंट करने के लिए एक एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाती है, which is imposed to rectify the situation arising out of the dumping of goods and its trade distortive effect. तो ये तो रहा आपका एंटी डंपिंग ड्यूटी और इसी चीज के चलते प्रोब शुरू करी गई है। कमेंट सेक्शन में आपको मुझे बताना है कि एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाने वाला जो भारत के मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर डिपार्टमेंट है, उस डिपार्टमेंट का नाम क्या है, राइट। अब देखिए इशू क्या हुआ है। बेसिकली इशू वही हुआ है कि solar cells जो यहां पर बेसिक इंग्रेडिएंट्स होते हैं सोलर मॉड्यूल्स के, उन solar cells को China से इंपोर्ट किया जा रहा था, लेकिन China उन solar cells को 15 से 20% की छूट पे आपको इंडिया में दे रहा था, जिसके चलते जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स थे, जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज थी, उनको काफी नुकसान झेलना पड़ रहा था। This is clearly affecting the business of solar modules which are produced using locally available raw materials, जिसके चलते हमारे जो लोकल डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स थे उनका बिजनेस इंपैक्ट हो रहा था। This was the main concern. Now देखिए, ये कोई पहली बार नहीं है कि इस पर्टिकुलर ड्यूटी को शुरू किया गया है, इस पर्टिकुलर प्रोब को शुरू किया गया है। असल में इसके पहले एक और कहानी भी है जो कि आपको जाननी इंपॉर्टेंट है। 2018 की बात है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक ड्यूटी इंपोज करी थी 25% की on the two countries of Malaysia and China. Countries का नाम थोड़ा ध्यान से देखते रहिए। ये जो ड्यूटी इंपोज करी थी इसको कहा गया था सेफगार्ड ड्यूटी। तो सेफगार्ड ड्यूटी और एंटी डंपिंग ड्यूटी में थोड़ा सा फर्क होता है दोस्तों। सेफगार्ड ड्यूटी बेसिकली एक ऐसी ड्यूटी होती है जो कि इंक्वायरी करने के बाद लगाई जाती है। अभी क्या हुआ है, जैसे भारत के केस में एक एंटी डंपिंग की आपने प्रोब शुरू कर दी है, अगर इंक्वायरी में साबित हो जाता है कि जी हाँ China वाकई में डंपिंग कर रही थी, तो कल को China के ऊपर और Vietnam और Thailand के ऊपर ये वाली सेफगार्ड ड्यूटी भारत लगा सकता है। तो सिमिलरली इंडिया ने 2018 में इस पर्टिकुलर सेफगार्ड ड्यूटी को इंपोज किया था। आप यहां पे देख सकते हैं, ये खबर आपके सामने है, जुलाई 2018 की खबर है। India imposes 25% safeguard duty on imported solar panels from the countries of China and Malaysia. अब ये वाली जो ड्यूटी थी ये पहले 25% की थी और कुछ समय के बाद इसको एक्सटेंड कर दिया गया था जुलाई 2021 तक, लेकिन इसका रेट कम कर दिया गया था 15% का। अब क्या हुआ कि ये क्योंकि मलेशिया और China के ऊपर इतनी बड़ी ड्यूटी इंपोज कर दी गई थी, बेसिकली Thailand और Vietnam से भारत के इंपोर्ट्स काफी बढ़ गए थे, क्योंकि China मलेशिया के ऊपर ड्यूटी इंपोज कर दी थी। इंटरेस्टिंगली Thailand और Vietnam से पिछले तीन सालों में 2018 से लेकर 2020 तक जो इंपोर्ट ऑफ solar cells है वो Thailand और Vietnam से, Thailand से लगभग 5750% और Vietnam से लगभग 800% की इंक्रीज देखने को मिली। यानी कि अधिकतर जो हमारे solar cells थे वो इन दो कंट्री से आने लग चुके थे। अब जो आईएसएमए था यानी कि इंडियन सोलर मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन, उसको सबसे पहली चीज तो ये सता रही थी कि Thailand से हम इतनी चीजें इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं, Vietnam से इतनी चीजें हम इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं। और तीसरी चीज ये भी सता रही थी कि जो ये जुलाई 2021 में ये डेडलाइन थी एक्सपायर होने वाली है, कि जैसे ही डेडलाइन एक्सपायर हो जाएगी उसके बाद किसी प्रकार का इंपोर्ट बैरियर China के खिलाफ नहीं लगाया जाएगा।
इन तीन चीजों के चलते बेसिकली इस प्रोब को आईएसएमए के द्वारा शुरू करवाया गया है और इस प्रोब के रिजल्ट्स अभी तक सामने नहीं आए हैं। लेकिन आपको यहाँ पे जानना काफी इंपॉर्टेंट है कि सेफगार्ड ड्यूटी और anti-dumping ड्यूटी में फर्क क्या होता है और प्रोब क्यों जारी करवाई गई थी। अगर आप वैसे देखें तो भारत की गवर्नमेंट काफी कुछ कर रही है with respect to solar cell production. In fact just अभी एक डेढ़ महीना पहले की बात है, हमने सोलर मॉड्यूल्स के लिए एक PLI scheme, production linked incentive scheme को भी शुरू किया था, तो ये भी एक अच्छा स्टेप है। लेकिन साथ ही में अगर हम anti-dumping ड्यूटीज जैसी चीजें लगा रहे हैं, ये भी हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को काफी ज्यादा प्रोत्साहित कर सकती है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आने से पहले आपको बताना चाहूंगा, आपको मेरे साथ जुड़ना है 22 मई को दोपहर 1 बजे इस क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पॉलिटी के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। एंड ऑल्सो अगर आप लोग Unacademy की Subscription लेना चाहते हैं तो दोस्तों फिलहाल चल रहे हैं बहुत ही बड़े-बड़े ऑफर्स, जिसमें कि 25% ऑफ तो आपको सीधा मिल जाएगा अगर आप लोग जीएस के साथ ऑप्शनल को परचेस करते हैं, और साथ ही में 10% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा if you use my unique referral code that is ANIUPSC। कोई भी आपको कोर्स परचेज करना है, आप मेरा कोड यूज करिए और डायरेक्टली 10% का डिस्काउंट यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। केवल इतना ही नहीं, कोई भी और एग्जाम है तब भी आप मेरा कोड यूज कर, करके 10% डिस्काउंट ले सकते हैं। एंड ऑल्सो संडे को आपको जुड़ना है कॉम्बैट में, जो इसमें विनर्स होंगे उनको स्कॉलरशिप मिल सकती है। अगेन ध्यान रखना है, using my code ANIUPSC you can easily win this scholarship. On that note, I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.